Hello guys, welcome back to another video TradeNvest. आज के वीडियो के साथ ही हम एक सीरीज़ शुरू करने वाले हैं जिसमें हम लोग Algo trading के बारे में सीखेंगे विदाउट एनी कोडिंग, यानी कि जो लोग नए हैं, जो Algo trading के बारे में नहीं जानते, नहीं समझते, उनके लिए ये सीरीज़ होने वाली है। जिनको कोडिंग नहीं आती और ना ही वो कोडिंग करना चाहते हैं, उनके लिए ये सीरीज़ होने वाली है। सो अगर आप कोडिंग जानते हैं, अगर आप एल्गो को विद कोड समझना चाहते हैं तो उस केस में आप लोग इस सीरीज़ को स्किप कर सकते हो। ये सिर्फ कंप्लीट बिगिनर लोगों के लिए है जो कोडिंग बैकग्राउंड से नहीं है और जिनको कोडिंग नहीं आती। ओके, और इस सीरीज़ में हम लोग Algotest वगैरह, स्टॉक मॉक वगैरह सॉफ्टवेयर्स का यूज़ करने वाले हैं। उनकी हेल्प से हम लोग यहाँ पे Algo trading करना सीखेंगे। So without wasting any time इस सीरीज़ को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Let's start this video. सबसे पहले हम बात करते हैं कि Algo trading होती क्या है। ओके, तो Algo trading क्या होती है कि मतलब सेट ऑफ रूल्स हम लोग डिसाइड करते हैं कि इन रूल्स के बारे में हम लोग आगे बात करेंगे और इसके बारे में पूरी एक strategy कैसे बनाई जाती है उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। सो रूल्स क्या होते हैं? रूल्स यही होते हैं, जैसे अभी हम मैं बहुत सारे वीडियोस जैसे बना चुका हूँ, जैसे सुपर ट्रेंड का वीडियो बनाया था जिसमें हम लोग सुपर ट्रेंड जब ग्रीन होता है तो हम उसको बाय करते हैं और उसके बाद उसका स्टॉप लॉस डिसाइड करते हैं कि हाँ भाई यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस होगा एंड हम लोग सेल कर देते हैं और जो भी हमारा प्रॉफिट लॉस होता है हम उसमें कुछ भी चेंजेस नहीं करते हैं। लाइक जैसे ही हमारा सुपर ट्रेंड ग्रीन हुआ और हमारा स्टॉप लॉस हिट गया, हिट हो गया तो भी वो हमारा एक ट्रेड होता है। ओके, तो Algo trading में हम लोग यही करते हैं, मतलब सिस्टम बना लिया तो सिस्टम के साथ छेड़छाड़ नहीं करते हैं। हम एक सेट ऑफ रूल्स में, हमारे रूल्स हैं, ओके, हमारे रूल्स से हमें एक आ, सिग्नल मिल रहा है जो या तो बाय का होगा या सेल का होगा। ओके, अगर बाय का सिग्नल है तो बाय कर रहे हैं, सेल का सिग्नल है तो सेल कर रहे हैं, विदाउट एनी ह्यूमन इंटरवेंशन। यही Algo trading है, ना कि हम लोग यहाँ पे क्वांट की बात नहीं कर रहे हैं। Algo trading का मतलब है सिर्फ आपके पास सिस्टम है और सिस्टम को आप लोग मैनुअली कुछ नहीं कर रहे हैं, सारा ऑटोमेटिक हो रहा है। ओके, यही Algo trading है। ठीक है, तो Algo trading मतलब क्या है? ओके, यहाँ पे Algo trading की बेसिक डेफिनेशन है यहाँ पे, और who use algo trading. Okay, तो बेसिक इसमें बेसिक एल्गो डेफिनेशंस हैं, टर्मिनोलॉजी है और how to start with algo है और बैक टेस्टिंग क्या है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। सो, सबसे पहले defining algorithm for different classes. Okay, so the type of algorithmic trading the most, ये पढ़ लेना आप लोग, मैं आपको समझा देता हूँ क्या है। ओके, टेक्निकल analysis, ठीक है, टेक्निकल analysis क्या है? जैसे आप लोग कोई कैंडल बेस्ड ट्रेडिंग करता होगा, कोई इंडिकेटर बेस्ड ट्रेडिंग करता होगा, या फिर हो सकता है कोई लेवल बेस्ड ट्रेडिंग करता हो, तो उस सब लेवल बेस्ड वगैरह सारी ट्रेडिंग को हम लोग एक डिफाइन करते हैं, एक सेट ऑफ रूल्स डिफाइन करते हैं। मान लीजिए कोई बुलिश इंगल्फिंग कैंडल बनने पर ट्रेड लेना चाहता है बाय का, ठीक है, तो उस टाइम पे वो बाय का ट्रेड लेगा। सिमिलरली कोई बेयरिश इंगल्फिंग पे लेगा या फिर सिमिलरली कोई सुपर ट्रेंड पे लेगा, बॉलिंजर बैंड पे लेगा, सबका अलग अलग सेट ऑफ रूल्स होगा। ठीक है, तो यही सेट ऑफ रूल्स के बेस पे हम लोग हम लोग बाय और सेल करते हैं, ठीक है। यही टेक्निकल एनालिसिस हो गया। अब क्वांटिटेटिव ट्रेडिंग भी होती है। क्वांटिटेटिव ट्रेडिंग में क्या होता है कि based on mathematical and statistical equation, like जैसे आ, कोई मतलब एक कर्व बनता है, ठीक है, जैसे मतलब क्लोज प्राइस को सारे क्लोज प्राइस के डॉट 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 को मिला के एक कर्व बना, ठीक है, उस कर्व का स्लोप क्या है वगैरह वगैरह, ये सब बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी मैथमेटिकल इक्वेशंस को लगा के एक सिस्टम बनाया जाता है और सिस्टम के थ्रू हम लोग ट्रेड करते हैं। तो इस सीरीज़ में हम लोग क्वांटिटेटिव ट्रेडिंग के बारे में ज़्यादा नहीं देखेंगे, हम लोग इसमें सिर्फ टेक्निकल एनालिसिस और के बारे में देखेंगे और टेक्निकल एनालिसिस के बाद में हम बैक टेस्टिंग कैसे होता है और कैसे strategy बनाई जाती है उसके बारे में देखेंगे। क्वांटिटेटिव ट्रेडिंग का स्कोप बहुत हाई है तो इसको हम लोग यहाँ पे एक्सप्लोर नहीं करेंगे, ओके। उसके बाद हम स्टडी क्या है हमारा, यहाँ पे जैसे प्रोग्रामिंग दे रखा है कि पाइथन सी प्लस प्लस, लेकिन हम लोग प्रोग्रामिंग यहाँ पे नहीं करने वाले। प्रोग्रामिंग हमारे लिए Algo Test करेगा या फिर जो भी सॉफ्टवेयर हम लोग यूज़ करना चाहें उसको हम लोग यूज़ करेंगे, ओके। इस सीरीज़ में हम लोग मेनली Algo Test का यूज़ करेंगे, उसको कैसे यूज़ करना है उसके बारे में मैं बताऊंगा। सो ये हो गया अपना फर्स्ट पार्ट, ठीक है। स्टडी क्या करेंगे, स्टडी हम लोग डिफरेंट डिफरेंट strategies स्टडी करेंगे, strategy कैसे बनाएंगे वो भी हम लोग एक चीज़ देखेंगे, ठीक है। तो ये स्टडी होगी और उसके बाद उसको प्रैक्टिस, प्रैक्टिस नहीं होता है, प्रैक्टिस की जगह हम लोग यूज़ करेंगे बैक टेस्ट, ओके। कि उस strategy को या तो हम forward test करेंगे या कि हमने कोई strategy बनाई और उसको रेगुलर हम लोग देख रहे हैं, दो महीने तक हम देख रहे हैं और तीसरे महीने में हम लोग डिप्लॉय कर रहे हैं, तो ये हो गई प्रैक्टिस, ठीक है। लेकिन हम प्रैक्टिस वगैरह नहीं करेंगे, हम लोग बैक टेस्ट करेंगे और उसको डिप्लॉय करके देखेंगे और कैसा हमारा परफॉर्मेंस रहता है, लाइव ट्रेडिंग करके भी देखेंगे, ओके। उसके बाद आ जाता है प्रैक्टिकल मैटर्स, ठीक है। तो एक्सपेक्टेशंस होती है, हमारी कोई strategy बनती है तो उसमें एक्सपेक्टेशंस होती है, एक्सपेक्टेंसी कितनी है या फिर उसमें विन रेट कितना है, कितने ट्रेड ले रहा है पर डे, कितने trades हमको लेने हैं, कितने हमारे लॉसेस हैं, परसेंटेज वगैरह, स्टैटिक्स वगैरह होती है जो वो हम लोग देखेंगे। और फ्रीक्वेंसी ऑफ ट्रेडिंग, इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा Algo Test होगा इसमें। बाकी जैसे अभी कोड बेस्ड ट्रेडिंग करते हैं तो जैसे हम लोग वर्चुअल मशीन लेते हैं, वहाँ पे हमारा पाइथन या फिर जो भी कोड हमारा है वो डिप्लॉय करते हैं, वहाँ से वो ऑटोमेटिक ट्रेडिंग करता है, टेलीग्राम बोट वगैरह, वो सारी अलग चीज़ें हैं, वो हम लोग यहाँ पे एक्सेस, यहाँ पे हम लोग वो सारी चीज़ें नहीं देखेंगे, हम लोग यहाँ पे strategy और कंप्लीट बिगिनर के लिए देखेंगे, ओके। उसके बाद एक लास्ट चीज़ हो जाती है डेवलपमेंट मेथोडोलॉजी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसमें क्या है कि बहुत सारी strategies में लुक अहेड बायस होता है या फिर कर्व फिटिंग होती है। कर्व फिटिंग क्या होती है, कर्व फिटिंग मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आप लोग कोई strategy बनाते हो, मान लो आपने मूविंग एवरेज क्रॉसओवर के बेस पे strategy बनाई, ओके। अब मूविंग एवरेज क्रॉसओवर में आपने अलग अलग मूविंग एवरेज डिसाइड किए जा रहे हैं, पाँच पंद्रह का मूविंग एवरेज हो गया, पचास सौ का हो गया, तो ऐसे ऐसे फिर आपको एक ऑप्टिमल मूविंग एवरेज मिलता है किसी इंस्ट्रूमेंट पर। मान लीजिए दस और तेरह का एक मूविंग एवरेज मिला, उसके क्रॉसओवर पे आपको मैक्सिमम रिटर्न्स मिल रहे हैं। लेकिन इसकी कोई ये हो गई आपकी कर्व फिटिंग, यानी कि आपने एक कर्व पे फिट कर दिया है उस चीज़ को कि हाँ भाई दस और तेरह पे इस इंस्ट्रूमेंट ने मैक्सिमम रिटर्न्स दिए हैं। लेकिन वो ज़रूरी नहीं है कि आगे भी वही रिटर्न्स आएंगे, क्योंकि एक जो होता है कर्व जो होता है, क्योंकि कोई इंस्ट्रूमेंट है उसका जो पुराने हिस्टोरिकल डेटा है उस पर तो कर्व फिट कर्व फिटिंग को कैसे हमको हैंडल करना है उसके बारे में भी मोंटे कार्लो सिमुलेशन वगैरह हम लोग देखेंगे कि क्योंकि ज़्यादातर strategy जो हम लोग Algo Test पे बनाते हैं वो ज़्यादातर कर्व फिटेड ही होती है। तो उसमें हम लोग को क्या है कि हमारा ड्रॉ डाउन दिखा रहा होता है बीस हज़ार का ड्रॉ डाउन, और जैसे ही ड्रॉ डाउन एकदम से बढ़ा है, ड्रॉ डाउन क्या है उसके बारे में भी हम लोग देखेंगे, और इक्विटी का क्या है वगैरह वगैरह, डाटा माइनिंग है, ये सब चीज़ें हैं। तो हम लोग अब शुरू करते हैं Algo Test के साथ में कि Algo Test में कैसे, Algo Test मैं एक बार ओपन कर रखा है, आपको लिखना है वैसे भी डायरेक्ट जाके Algo Test. तो जैसे ही आप लोग Algo Test लिखेंगे गूगल पर तो Algo Test ओपन हो जाएगा। ओके, Algo Test क्या है अब सबसे पहले Algo Test जो है वो हमारी हेल्प करता है हमारी strategy बनाने में, strategy कैसे बनती है बनाने में, उसको एनालाइज करने में, एनालाइज कैसे होता है, ठीक है। उसके बाद उसको बैक टेस्ट करने में, हम backtest भी इसी के थ्रू कर सकते हैं। उसके बाद हम forward test भी कर सकते हैं हमारी strategy को, लाइक हमको backtest नहीं करना है, मान लीजिए रोज़ का रोज़ देखना है कि आज हमारी strategy ने कितना प्रॉफिट लॉस किया, तो उसको भी हम लोग यहाँ पे कर सकते हैं और सिमुलेशंस भी कर सकते हैं। ओके, सो अब शुरू करते हैं इस वीडियो को। सो अब शुरू करते हैं हम लोग बैक टेस्टिंग के बारे में। ओके, strategy बिल्डर में सबसे पहले आपको आ जाना है, ठीक है। strategy बिल्डर में हम लोग क्यों जा रहे हैं, क्योंकि strategy हम लोग को बनानी है। अब आप लोग, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आपको कॉल पुट क्या होता है और छोटी मोटी कॉल पुट क्या होता है, बाई सेल क्या होता है, उसके बारे में सब पता है। ओके, तो वो मैं यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं करूँगा। हम लोग डायरेक्ट जा रहे हैं strategy बिल्डर पे, आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट strategies मिल जाएगी, ठीक है। अब स्ट्रैडल क्या होता है, स्ट्रैडल जो होता है वो हमारा नॉर्मल हम लोग 920 या फिक्स टाइम पर एक कॉल और पुट दोनों को सेल करते हैं, तो उस केस में हमारा स्ट्रैडल बनता है। या फिर आयरन फ्लाई, आयरन कॉन्डर क्या होता है उसके बारे में हम लोग यहाँ पे इसमें बात करते हैं। तो आयरन कॉन्डोर क्या होता है, ओके, तो यहाँ पे मैं जैसे आयरन कॉन्डोर पे क्लिक करूँगा, जैसे मैं यहाँ पे ऑप्शन चेन पे क्लिक किया, ठीक है। अभी मार्केट चल रहा है, यहाँ पे बैंक निफ्टी है, मैं निफ्टी ले लेता हूँ, ठीक है। ओके, तो निफ्टी का प्राइस चल रहा है अभी चौबीस हज़ार नौ सौ, ठीक है। अब स्ट्रैडल है, यहाँ पे इसको सेल किया और सेल किया तो देखिए हमने स्ट्रैडल सेल किया तो इसका ब्रेक ब्रेक इवन में हमने पुट सेल किया है, ठीक है। पुट सेल किया तो उस केस में जब क्या होगा, हमारा मार्केट ऊपर जाएगा तो हमको प्रॉफिट होएगा, ठीक है, पुट सेल का, ठीक है। उसके बाद अब हम यहाँ पे एक कॉल भी सॉल्व कर सेल कर देते हैं, तो उस केस में हमारा मार्केट का क्या यहाँ पे अप्रोक्सीमेट मार्जिन हमारा 83,000 का मार्जिन आ गया और मैक्सिमम प्रॉफिट प्रॉफिट हमारा 6575, जो कि हमें कब मिलेगा, जब हमारा मार्केट हमारी डिजायर्ड डिजायर्ड लोकेशन पर एक्सपायर होगा, ठीक है, जो कि हमारा मिडिल पॉइंट होगा स्ट्रैडल का, ठीक है। और प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट वगैरह भी आपको दिखा रहा है। ये सब कैसे कैलकुलेट हुआ है, वो सारी चीज़ें ब्रेक इवन वगैरह वो हमारे प्रीमियम से कैलकुलेट होता है, ठीक है। इसमें डिफरेंट डिफरेंट मेथोडोलॉजीज़ भी हैं कि कौन सी strategy कब काम करती है, कैसे होता है, वो सब भी हम बात करेंगे। अभी मैंने आपको एक स्ट्रैडल strategy के बारे में बताया, ठीक है। अब इसको हम व्यू इन प्लेग्राउंड करेंगे, ठीक है। हम मान लीजिए मैं आपको बताऊंगा कि आज के दिन हम यहाँ पे इसको करते हैं, ठीक है। आज के दिन की मतलब 24 अक्टूबर को हम लोग यहाँ पे ट्रेड करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो हमारा यहाँ पे forward test है, लेकिन हम यहाँ पे simulator में जाते हैं अब, ठीक है। simulator में हम लोग इस strategy को सिमुलेट करके देखेंगे, ठीक है। तो हम आगे simulator में, अब हमारे यहाँ पे स्ट्रैडल की प्री बिल्ट हमने एक्टिवेट कर लिया। मान लीजिए 18 अक्टूबर को हमने नाइन सिक्सटीन पे हमने स्ट्रैडल सेल किया था, मान लीजिए, ठीक है, मानना है हमने को। एक हमने बैंक निफ्टी का इक्यावन दो सौ का पी सेल किया और एक इक्यावन दो सौ का सी सेल किया, ठीक है। अब हमने सेल कर दिया है इसको। अब हम इसको प्लस फाइव मिनट करते हैं, ठीक है। प्लस फाइव मिनट में देखिए हमारा मार्केट जो है पहले जब था वो हमने जो हमारी strategy जो हमने बनाई थी उस केस में हमारा मार्केट जो था वो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारा ब्रेक इवन ये बता रहा है और उस टाइम हमारा मार्केट की जो स्पॉट वैल्यू थी वो इक्यावन दो सौ सत्ताईस था, ठीक है। अभी पाँच मिनट प्लस पाँच मिनट बाद में नाइन सिक्सटीन पर जो था इक्यावन दो सौ एक था, ठीक है। अभी नाइन नाइनटीन थे, ठीक है, ये नाइन नाइनटीन का डेटा है। अब पाँच मिनट हम आगे करते हैं तो पाँच मिनट आगे किया तो मार्केट इक्यावन ज़ीरो फोर्टी थ्री हो गया और हमारा प्रॉफिट लॉस हो गया माइनस थ्री नाइन्टी एट का लॉस हो गया, यानी कि जो नाइन ट्वेंटी फोर पे माइनस थ्री नाइन्टी एट के लॉस में हमारी strategy चल रही है, ठीक है। अब हम इसको फिफ्टीन मिनट्स और आगे करते हैं, ठीक है। हम स्टॉप लॉस वगैरह भी लगाएंगे, लेकिन यहाँ पे मैं कोई स्टॉप लॉस नहीं लगा रहा हूँ, डायरेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। अब और आगे गए तो और आगे गए तो उस केस में हमारा जो है एम टी एम जो है हमारा माइनस फाइव एटी सेवन हो गया, मार्केट थोड़ा ऊपर आ गया, ठीक है। उसके बाद हम और आगे जाते हैं पंद्रह मिनट, तो उस केस में हमारा लॉस जो है माइनस बारह सौ हो गया, ठीक है। उसके बाद हम लोग और आगे जाते हैं, थर्टी मिनट आगे जाते हैं, तो उस केस में हमारा लॉस सिक्सटीन सिक्सटी थ्री हो गया। अब हो सकता है कि आपके पास आपने स्टॉप लॉस लगाया, पंद्रह सौ रुपये का लॉस हो जाए तो मैं निकल जाऊंगा, तो उस केस में हमारा स्टॉप लॉस यहाँ कहीं हिट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या कर सकते हो, आपके पास एक और ऑप्शन है कि आप यहाँ पे इस पोजीशन को मान लीजिए स्क्वायर अप कर देते हो, आ, जैसे डिलीट नहीं करते हैं, स्क्वायर अप करते हैं, और यहाँ पे और इसको भी स्क्वायर अप कर दी, ठीक है। हमारा अभी लॉस हो गया, बुक हो गया, ठीक है। या तो आपने स्क्वायर अप नहीं करी, पुट की पोजीशन जो थी, सॉरी आपका जो लूजिंग लेग था उसको आपने स्क्वायर अप कर दिया, ठीक है। लूजिंग लेग कौन सा था आपका, इक्यावन दो सौ के सो आपने एक लेग को सेल कर दिया, ठीक है। इस केस में एक लेग सेल हो गया। तो अब हम देखते हैं कि मान लीजिए हमारा एक स्टॉप लॉस था कि पंद्रह सौ पे हम लोग या तो हमारा जो लूजिंग लेग है उसको हम आ, सेल कर देंगे, या फिर कोई मैक्सिमम स्टॉप लॉस पे हम लोग उसको सेल कर देंगे, तो हमने सेल कर दिया, ठीक है। अब हम पंद्रह मिनट और आगे जाते हैं तो उस केस में हमारा जो लॉस है वो ये तो स्क्वायर अप हो गया ऑलरेडी और हमारी जो अभी टाइम चल रहा है टेन थर्टी नाइन पे, फिफ्टीन मिनट और आगे जाते हैं तो उस टाइम पे हमारा लॉस पंद्रह सौ सात का हो गया। अब हम थोड़ा थर्टी मिनट आगे जाते हैं, ऐसे आगे चलते हैं और हम देखते देखते जाते हैं कि एंड ऑफ डे पे हमारा कितना लॉस होता है, ठीक है। तो अभी हमारा अभी हमारा टाइम चल रहा है फोर्टीन, यानी कि ढाई के बज लगभग बज गए हैं और अभी हमारा तीन बज गए हैं। तो अब हम एक एक मिनट के हिसाब से थोड़ा आगे बढ़ते हैं। तीन बजे हम सेल करेंगे अपनी strategy को। तो यहाँ पे हमने तीन बजे मान लीजिए हमने एंडिंग टाइम लगाया तो ट्वेंटी रुपीज़ का हमको लॉस हुआ इस दिन को। तो ये हमने सिमुलेट किया, ठीक है। अब अब क्या करते हैं, seven days free trial, okay free trial ले लेते हैं, चलो। सो, ये हो गया हमारा एक दिन का। अब हम आ जाते हैं, मान लो इसको इस पोजीशंस को डिलीट करते हैं और अब हम आ जाते हैं हमारी एक्सपायरी के दिन पे, ठीक है। सत्रह अक्टूबर का जो एक्सपायरी थी तो नाइन सिक्सटीन पे नहीं, हम लोग मान लीजिए इस दिन हम लोग सेल करते हैं नाइन ट्वेंटी पे, ठीक है। नाइन ट्वेंटी पे आ गए। अब हम प्री बिल्ड strategy में स्ट्रेडल स्ट्रेडल सेल कर दिया, ठीक है, हमने नाइन ट्वेंटी पे, ठीक है, सेल कर दिया, मतलब एक कॉल और एक पुट सेल कर दिया। अब हम ऑटो प्ले कर देते हैं यहाँ पे और देखते हैं हमारा स्टॉप लॉस अगर ज़्यादा बढ़ जाएगा तो हम उस केस पे डिलीट कर देंगे, रुक जाएंगे, सॉरी, ठीक है। तो अभी तो फ़िलहाल हमारा सही चल रहा है। जैसे ही हमारा, जैसे मान लीजिए पंद्रह सौ है या फिर दो हज़ार है तो उतना लॉस हो गया तो हम लोग इसको बंद कर देंगे, ठीक है। सो अभी ये चल रहा है, इसको बाद मैं इसको एक मिनट की जगह पाँच मिनट कर लेता हूँ और ऐसा करते हैं हम लोग इसको स्टॉप लॉस नहीं लगाते हैं और लास्ट फाइनल मोमेंट पे देख लेते हैं कि हमारा क्या जाता है, ठीक है। तो इक्कीस सौ अस्सी का लॉस हो गया था तो हमारा strategy तो वैसे ही बंद हो जाएगी उस टाइम पे। और minus fourteen thirty eight, eighteen seventy five, twenty four eighty nine और eighteen zero four and minus nine one nine one seven zero and ये हमारा सॉरी अगले दिन आ गया ये। ओके, तो ये आप पोजिशनल भी कर सकते हो इस हिसाब से, ठीक है। अगले दिन तो चलो आ गया ये, पर हम हमारा लॉस उसी टाइम हो जाता, लेकिन मैं आपको दिखाने के लिए बता रहा हूँ कि आप लोग इसमें पोजिशनल भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये इस तरीके से आपका वर्क करता है सिमुलेशन। इसमें अपने अपने हमने सिर्फ एक स्ट्रैडल strategy बनाई है, ठीक है। अभी हम इसको हटा के मान लीजिए अपन यहाँ पे इसको वापस मैं नाइन थर्टी कर देता हूँ, नाइन थर्टी कर देता हूँ और यहाँ पे हम लोग स्ट्रैंगल बनाते हैं। स्ट्रैंगल में हम लोग क्या करते हैं कि जो हमारा स्पॉट है जैसे इक्यावन एक सौ चालीस है, ठीक है, तो उसके उससे थोड़ा दूर, मतलब जो लेग हमने सेल किया है वो पचास आठ सौ का किया है, इक्यावन छः सौ का किया है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग सेल करते हैं स्ट्रैंगल में, ठीक है। तो अब थर्टी मिनट का हम लोग फिर से रन करते हैं और देखते हैं क्या स्ट्रैंगल में हमको प्रॉफिट होता है कि लॉस होता है, ठीक है। तो स्ट्रैंगल हमारा चल रहा है, तो 1845 का लॉस, 2936 का लॉस, 39, तो उसका स्ट्रैंगल भी हमारे बैंक निफ्टी पर लॉस मेकिंग है, ठीक है, और 5000 का लॉस हुआ। तो इस तरीके से ये स्ट्रैंगल strategy वर्क करती है। अब मैं आपको इसको बैक टेस्ट करके दिखाता हूँ। बैक टेस्ट करके तो हम लोग देखते हैं कि ये strategy काम करती है कि नहीं करती, स्ट्रैडल वाली जो strategy है वो काम करती है कि नहीं करती है, उसके बारे में हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो अब हम आ जाते हैं एल्गो ट्रेड में और यहाँ पे हम लोग एक न्यू strategy बनाते हैं, ठीक है। न्यू strategy में क्या करेंगे, वही बैंक निफ्टी इंडेक्स लिया नाइन थर्टी फाइव की जगह नाइन थर्टी कर देते हैं, ठीक है। ये सुबह नाइन थर्टी, ठीक है, और यहाँ पे थ्री फिफ्टीन कर देते हैं, ठीक है। हमको कोई लेना देना नहीं है, नो री एंट्री आफ्टर कुछ नहीं करेंगे। स्क्वायर ऑफ कंप्लीट रखेंगे, सॉरी पार्शियल रखेंगे। Trail S L to break even price इसको ओके कर देते हैं फिलहाल के लिए। मतलब एक स्टॉप लॉस, अगर एक लेग का स्टॉप लॉस हिट हो गया तो दूसरा लेग का स्टॉप लॉस ब्रेक इवन पे आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक सेल करते हैं कॉल, एटीएम कॉल सेल करेंगे, कर दी सेल। एक एटीएम पुट भी सेल करेंगे, कर दी सेल, ठीक है, ऐड कर दिया। अब क्या कर दिया, सेल कर दिया। वीकली स्ट्राइक टाइप पर क्या रखेंगे, तो स्ट्राइक टाइप हम एटीएम चाहिए रहे हैं। क्लोजेस्ट प्रीमियम के बारे में भी हम लोग अगले वीडियोस में बात करेंगे, सिंथेटिक फ्यूचर वगैरह, सिंथेटिक फ्यूचर्स वगैरह। अभी यहाँ पे टारगेट प्रॉफिट हमको कुछ नहीं चाहिए, स्टॉप लॉस हम लगा देते हैं मान लीजिए सेवेंटी पॉइंट्स का, ठीक है। और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हम लोग कुछ नहीं लगा रहे हैं, री एंट्री वगैरह हम नहीं ले रहे। री एंट्री वगैरह के लिए हम अगली strategy में बात करेंगे। यहाँ पे हम लोग सिर्फ एक नॉर्मल strategy और बैक टेस्ट देखेंगे। अगले वीडियो में हम लोग इसको लाइव कैसे डिप्लॉय करना है, ब्रोकर कैसे कनेक्ट करना है, उसके बारे में देखेंगे। सिर्फ बैक टेस्ट के बाद अगले वीडियो में हम लोग बैक टेस्ट के जो एनालिटिक्स हैं उसको कैसे एनालाइज करना है उसके बारे में भी बात करेंगे। इस वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा तो इसको हम ये बैक टेस्ट करके हम लोग रैप अप करेंगे, ठीक है। तो ये हमने ये कर दिया और अभी हम पुट भी सेल कर रहे हैं। स्ट्राइक टाइप हमारा एटीएम रहेगा, स्टॉप लॉस हमारा सेवेंटी पॉइंट्स का, सेवेंटी पॉइंट्स अगर नीचे हमारी पुट आ गई तो उस केस में हम लोग सेल कर देंगे। और ओवरऑल स्टॉप लॉस जो रहेगा हमारा, मान लीजिए हम लोग थ्री थाउजेंड का रख लेते हैं, थ्री थाउजेंड का ओवरऑल स्टॉप लॉस रख लेते हैं। और ट्रेलिंग ऑप्शंस में हम लोग यहाँ पे रख लेते हैं लॉक एंड ट्रेल का। लॉक एंड ट्रेल यानी कि अगर हज़ार रुपये हमारा प्रॉफिट पहुँच जाता है तो हम ज़ीरो पे लॉक कर दो, और अगर हज़ार रुपये बढ़ जाता है तो फाइव हंड्रेड का इंक्रीज़ कर दो, ठीक है, फाइव हंड्रेड रुपीज़ का इंक्रीज़ कर दो, ठीक है। और बैक टेस्ट का डेट जो है हम ले लेते हैं मान लीजिए दो हज़ार सत्रह से, तो यहाँ पे दो हज़ार सत्रह जनवरी से, जनवरी से ले लेते हैं और हम इसको स्टार्ट करते हैं बैक टेस्ट को। लेट्स सी strategy ने कैसा वर्क किया है, तो हम लोग को पता तो चले कि जो हमने सिमुलेट किया, हमने देखा पूरे दिन बैठ के, तो सिमुलेशन भी आप लोग यूज़ कर सकते हो। सिमुलेशन फ़िलहाल यूज़ नहीं करना है आपको, आपको सिर्फ बैक टेस्ट यूज़ करना है। बैक टेस्ट करनी है, strategy चेक करना है कैसे होती है बैक टेस्ट। मैं यहाँ पे ऑलरेडी आपको दिखा चुका हूँ कैसे लेग ऐड होते हैं, और भी बहुत सारी strategies के बारे में हम लोग बात करेंगे। ओके, सो ये आ गया हमारा बैक टेस्ट, ठीक है। तो बैक टेस्ट में देखिए आपको ये सारी टर्मिनोलॉजी तो हम बाद में सीखेंगे, लेकिन यहाँ पे जैसे हम इसको थोड़ा सा जूम करते हैं, ओके, तो यहाँ पे ये हो गई हमारी strategy. strategy हमने शुरू हुई थी 2017 में इक्कीस सौ तैंतालीस के प्रॉफिट से। उसके बाद जैसे जैसे हमारा प्रॉफिट इंक्रीज़ हुआ है, और पहले हमारे ड्रॉ डाउन्स भी काफ़ी कम थे, लेकिन अभी ड्रॉ डाउन्स भी काफ़ी बड़े बड़े ड्रॉ डाउन्स हैं। और आप यहाँ पे मंथली प्रॉफिट्स देख सकते हो हमारी strategy के। तो यहाँ पे first time forty thousand, fifty thousand, seventy thousand, उसके बाद से strategy ने वर्क करना बंद कर दिया। क्यों बंद कर दिया उसके रीजंस भी हम लोग बात करेंगे, वो नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, क्योंकि स्ट्रैडल strategy ने वर्क करना क्यों बंद कर दिया था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, बहुत सारी बहुत सारी चीज़ें हमारे पास जो हम बात कर सकते हैं, वो हम बाद में बात करेंगे इन सारी चीज़ों के बारे में। अभी आपको मैंने एक नॉर्मल बैक टेस्ट कैसे होता है strategy का और बैक टेस्ट मतलब ये है कि आपकी strategy ने पुराने टाइम पे कैसा वर्क किया था। ओके, ऐसा नहीं कि ये फ्यूचर में भी वर्क करेगी, नहीं, पर पुराने टाइम पे आपने जो strategy बनाई, मान लीजिए सुपर ट्रेंड पे आपको बाय कर रहे थे, तो आप पुराने डेटा पे आपने देखा कि हाँ चलो सुपर ट्रेंड ने अच्छा वर्क किया है पुराने टाइम पे, तो हो सकता है वो आगे भी अच्छा वर्क करेगा। तो इस तरीके का एक चीज़ होता है, ओके, बैक टेस्ट। सो इस वीडियो में हम लोग बैक टेस्ट के बारे में सीखा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग थोड़ी एक एडवांस strategy बना के उसका बैक टेस्ट करेंगे। बैक टेस्ट करने के बाद में स्लिपेजेस वगैरह क्या हैं और ये नीचे जो टर्मिनोलॉजीज़ हैं इनके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। सो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।